सेर सिंग की अदालत एक समय की बात है जंगल में सेर सिंग नाम का एक राजा रहता था सेर सिंग बहुत ही न्याय प्रिये और समस्दार राजा था उसके राज्जी में सभी जानवर खुशी-खुशी रहते थे एक दिन जंगल में एक बड़ी समस्या खड़ी हो गई एक खर्गोश और एक कच्छुआ आपस में जगडने लगी दोनों का जगड़ा इतना बढ़ गया थी वैसे सिंग की अदालत में पहुँचे खर्गोश ने कहा महराज यह कच्छुआ बहुत ही आलसी है यहा हमेशा धीरे धीरे चलता है और रास्ते में रुकावच पैदा करता है कच्छुआ ने उत्तर दिया महराज मैं धीरे धीरे चलता तो हूँ लेकिन मैं हमेशा अपना काम पूरा करता हूँ खर्गोश हमेशा जल्दी में रहता है और कई बार अपने कामों को अधूरा छोड़ देता है सेर सिंग ने दोनों की बातों को पहुत ध्यान से सुने और सोचा कि इस समस्या का समधान कैसे किया जाए उसने दोनों को एक दोड में भाग देने का आदेश दिया दोड का मार्ग जंगल की चारो ओड का और उसे पूरा करने के लिए एक दिन का समय दिया गया दोड सुरू हुआ और खर्गोष देवी से दोडने लगा वह बहुत ही आत्म विश्वास से भरा हुआ था और सोच रहा था कि वह आसानी से जित जाएगा दूसरी और कच्छुआ धीरे धीरे लेकिन लागातार चल रहा था कुछ समय बाद खर्गोष ने सोचा कि वह बहुत आगे निकल चुका है और उसने एक पेड के नीचे आराम करने का निर्णे लिया आराम करते करते वह कब सो गया उसे पता ही नहीं चला कच्छुआ ने बिना रुके धीरे धीरे चलता रहा और अंत में उसने खर्गोष को सोता हुआ देखा कच्छुआ बिना रुके आगे बढ़ता रहा और दोड का माल्ग पूरा कर लिया जब घरगोस्त जागा तो उसमें देखा थी कच्छुवा पहले से ही जीत चुका है वह बहुत की शर्मिंदा हुआ और उसने अपनी गल्पी मानी सेर सिंग ने कहा इस कहाने से हमें क्या सीख मिलती है कि धैर्रे से ही सफलता प्राप्त होती है जल्दबाते और आत्मे विश्वास में लापरवाही नहीं करने जाए इस प्रकार से सिंग की अदालत में नयाय हुआ उमीद करते हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी मिलते हैं फिर से इसी तरह के अगली वीडियो के साथ में चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियो की नौटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाबाई